हेलो गाइस, आप सभी का हमारे YouTube channel guider Akhilesh classes में बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं शैल चट्टानों के प्रकार के बारे में और उन शैल चट्टानों के रूपांतरित रूप के बारे में जानकारी देने वाले हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं। तो चट्टानें सामान्यतया तीन प्रकार की होती हैं। एक तो प्राथमिक चट्टानें होती हैं जिन्हें कहते हैं आग्नेय चट्टान, और दूसरी होती हैं अवसादी, तीसरी होती हैं रूपांतरित चट्टानें। चलिए दोस्तों, तो आग्नेय चट्टानें के अंतर्गत आते हैं आती हैं ग्रेनाइट। ग्रेनाइट एक आग्नेय चट्टान है जिसका रूपांतरित रूप जो है, जो बदल जाती है नीस में। बेसाल्ट एक आग्नेय चट्टान है जिसका रूपांतरण होता है एम्फीबोलाइट में। अगली चट्टान है अवसादी चट्टान। तो अवसादी चट्टान के अंतर्गत ये वाली चट्टानें आती हैं। तो पहली चट्टान आती है चूना पत्थर, इसका रूपांतरण हो जाता है संगमरमर में। बलुआ पत्थर, इसका रूपांतरण होता है क्वार्टजाइट में। शैल, ये बदल जाती है स्लेट में। डोलोमाइट, इसका रूपांतरण होता है संगमरमर में। कांग्लोमरेट, इसका रूपांतरण होता है क्वार्टजाइट में। तो ये सभी अवसाद अवसादी चट्टानें हैं और ऊपर वाली ये जो थी दोनों, ये आग्नेय चट्टानें थीं। अब दे, देखते हैं रूपांतरित चट्टानें। रूपांतरित चट्टानें हैं ग्रैबो, जिसका रूपांतरण पुनः होता है किसमें, सरपेंटाइन में। स्लेट, इसका पुनः रूपांतरण हो जाता है फाइलाइट में, और फाइलाइट का पुनः रूपांतरण हो जाता है सिस्ट में। तो इसमें प्रश्न इस प्रकार से बनते हैं। इनमें अगर आपसे प्रश्न बनेगा तो पूछा जाएगा निम्न में से आग्नेय चट्टान कौन सी है, तो इसमें से मान लिया एक दे दिया होगा ग्रेनाइट, बाकी तीन नीचे से ऑप्शन होंगे, तो ग्रेनाइट एक आग्नेय चट्टान। या आपसे पूछ सकते हैं कि ग्रेनाइट या बेसाल्ट, कहें आपसे प्रश्न बन के आएगा बेसाल्ट चट्टान किस चट्टान में परिवर्तित या रूपांतरित हो जाती है, तो एम्फीबोलाइट और नीचे के तीन ऑप्शन दिए होंगे। तो इस प्रकार से प्रश्न इस टॉपिक से बनाए जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जिस साथी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।